सभी को मेरा जय भीम। साथियों, मुझे आने में देर हुई, इसके लिए मैं सभी लोगों से क्षमा मांगना चाहूँगा। मैं अभी ब्यूरोक्रेसी में हूँ, ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा हूँ, तो कई बार कुछ महत्वपूर्ण कार्य आ जाते हैं जिसके कारण वहाँ से निकलना, मीटिंग से निकलना या कार्य अधूरा छोड़ के निकलना डिफ़िकल्ट हो जाता है। और इसीलिए चेतन दादा ने मुझे कल भी बुलाया था, कल भी किसी कारणवश मैं नहीं आ सका और आज भी डेढ़ बजे मैं निकलने वाला था, अचानक तीन बजे मीटिंग शुरू हुई और वो मीटिंग एक डेढ़ घंटा चलती रही, जिसके कारण मुझे आने में देर हुई। दोस्तों, मुझे कहा गया है कि देश के अलग-अलग हिस्सों से यहाँ पे नौजवान उपस्थित हुए हैं कुछ चीज़ें सीखने के लिए और नए राष्ट्र और नए समाज के निर्मित के लिए। आज का हमारा युवक अलग-अलग परिस्थितियों को, अलग-अलग परिस्थितियों का सामना करते हुए किस तरीके से अपने समाज को नए तरीके से निर्माण कर सकता है, हमारे महापुरुषों के आदर्शों के आधार पर किस तरीके से यूथ कंट्रीब्यूट कर सकता है, इसके लिए आप मुझे बताया गया कि आप यहाँ पर एकत्रित हुए हुए हैं। मेरे इस छोटे से संभाषण के पहले आप लोगों ने अलग-अलग वक्ताओं के वक्तव्य यहाँ सुने होंगे। You might have got enlightened and enriched by the inputs that the you know intellectuals over here, आपको जो भी उन्होंने बताया होगा उससे मुझे पूरी आशा है कि आप लोगों को अच्छी चीज़ें पता चली होगी। दोस्तों, जहाँ तक यूथ का आज का सवाल है, हमें अपने आप को सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि हम किस प्रकार की परिस्थितियों से घिरे हुए हैं।
कौन से ऐसे चैलेंजेस है जिसका सामना हमें करना है। चैलेंजेस का मतलब ये नहीं है कि आपके व्यक्तिगत चैलेंजेस, और चैलेंजेस का मतलब यह भी नहीं है कि आपके कोई फैमिली चैलेंजेस। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि हमारी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक और सांस्कृतिक जो परिवेश है उसमें हमारे सामने जो चैलेंजेस है, मैं उन चैलेंजेस की आपके सामने बात कर रहा हूँ। दोस्तों, आज सब लोग आज अलग-अलग तरीके से, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, समाचार पत्र हो, अलग-अलग मीडियाओं के माध्यम से आप अलग-अलग चीज़ें सुनते हैं। मेरा मानना यह है कि the social media is the only media where you do have some participation, where you can have your views reflected in a democratic manner. लेकिन बाकी के जो मीडिया है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, उसमें जो चीजें आप सुनते हैं, पढ़ते हैं, वो आपके दृष्टिकोण से या हमारे महापुरुषों के दृष्टिकोण से पेश की हुई चीजें नहीं रहती। और इसीलिए आप लोगों को जब इस प्रकार के मनुवादी और ब्राह्मणवादी मीडिया से जब आप गुफ्तगू करते हैं, जब फेस ऑफ करते हैं, तो you have to take the news and the view points with a pinch of salt. आज आप लोगों को अगर मैं पूछूँ कि कौन सी ऐसी शक्तियाँ हैं, मैं यूपीएससी की तरफ आऊँगा, सिविल सर्वेंट्स के रोल के ऊपर भी आऊँगा, लेकिन उसके पहले मैं दो मिनट आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा कि कौन सी ऐसी आज के परिस्थितियों में, आज के वातावरण में कौन से ऐसे फोर्स हैं जिसके बीच में आप पीटते जा रहे हैं, या हमारा मूवमेंट पीटते जा रहा है, या हमारे आदर्श पीटते जा रहे हैं। Could you tell me, any of you? Broadly, I am not saying that there is an exact answer for that, but could you envisage as to which are the two most important and critical forces that are pitting against us, that are pitting and pushing against the wall, all of us? Could you tell me at least two forces? Any of you? Casteism, that is a good answer. There is no denying the fact about that. Maybe, maybe reflected in some different forms, different from what we might have witnessed or what we might have read in the history. Number one, okay. Any other answer, sir? Any other answer, sir? Pardon? ब्राह्मणवाद, ब्राह्मणवाद, ब्राह्मणवाद एक और Reservation, okay, that may be, you know, taken into framework of Brahmanwad, casteism. Madam has said that may also be included in the broader framework of the Brahmanwad. Which is the other force that you may envisage which we have to fight with? कौन सा ऐसा है और दूसरा फोर्स है? याद कीजिए, आपके सामने है, आजू बाजू में है। पढ़न बिकाऊ मीडिया, वेरी गुड, बिकाऊ मीडिया, but बिकाऊ media is a component of that, is a part of that. हाँ सर, राजनीति, ओके, राजनीति आप ले सकते हैं, लेकिन it is also a component of that. Don't you hear what we call as a capitalism? Have you heard the name capitalism? पूंजीवाद, जिन जो हिंदी वाले हैं उनके लिए पूंजीवाद, कैपिटलिज्म। ये ऐसी दो शक्तियाँ हैं आज जिससे हमको लड़ने की जरूरत है। लेकिन यह आपको एकेडमिक तरीके से नहीं दिखेगी, यह स्पष्ट तौर से नहीं दिखेगी, यह क्लैंडेस्टाइन रूप से आपको अलग-अलग तरीके से दिखाई देगा। इन दोनों फोर्सेस को आप हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की थ्योरी से समझ सकते हैं। आपने सुना है हार्डवेयर का नाम? आपने सॉफ्टवेयर का नाम सुना है? ये हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की थियोरी को आप अगर ब्राह्मणवाद और कैपिटलिज्म के ऊपर अप्लाई करेंगे तो आपको दिखेगा, बहुत सहज तरीके से आप समझ सकेंगे कि इन दोनों की जुगलबंदी किस तरीके से भारतवर्ष को और हमारे महापुरुषों के आदर्श को किस तरीके से ये दो फोर्स अलग-अलग तरीके से नेस्तनाबूद करने में लगे हुए हैं, आपको इस थ्योरी से समझ में आएगा। पूंजीवाद 1991 के बाद से, यानी 1991 के बाद से, जब आपने सुना होगा एलपीजी के बारे में लोग बोलते हैं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, इसके बाद से भारत में पूंजीवाद को बहुत ज्यादा बढ़ावा मिला। लेकिन क्या पूंजीवाद हमारे देश में ही है क्या? क्या पूंजीवाद भारत में ही दिखाई देता है? क्या यूरोप में पूंजीवाद दिखाई नहीं देता है? अमेरिका में पूंजीवाद दिखाई देता है? दिखाई देता है, बराबर है। लेकिन वहाँ का जो पूंजीवाद है और भारत का जो पूंजीवाद है उसमें डिफरेंस है। And where start the difference? Difference कहाँ से आता है? पूंजीवाद का मकसद क्या होता है? सिंपल लैंग्वेज में कैपिटलिज्म का मकसद क्या होता है? कैपिटलिज्म का मकसद होता है शुद्ध रूप से मुनाफा कमाना। As simple as that. It is dominated by the market forces, and the market force cares about anything else apart from the profit. Profit उनको चाहिए, पूंजीवाद में प्रॉफिट। तो आप कल्पना कर सकते हैं कि पूंजीवाद एक मशीन के जैसा काम करता है। मशीन, उसको कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ उनको मुनाफा चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं। ये हो गया आपका हार्डवेयर। और हार्डवेयर जिस तरीके से उसका सॉफ्टवेयर काम करता है उस तरीके से वो आगे बढ़ता है, वो मशीन आगे बढ़ती है, आपको पता है। अब होता क्या है कि जब ये कैपिटलिज्म हमारे देश की सरजमी पे आता है तो उसमें ब्राह्मणवाद का नाम का जो सॉफ्टवेयर है वो उसमें इनपुट कर दिया जाता है। तो जब अगर ब्राह्मणवाद को आप अलग कर दो और कैपिटलिज्म को लो तो कैपिटलिज्म किसी में भेदभाव नहीं करेगा। हमारे जो सिस्टम है, हमारा जो कास्टिस्ट सिस्टम बना हुआ है हजारों साल से, तो उसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र इस तरीके का भेदभाव किया गया। ब्राह्मणवाद और मनुवाद की नीति के आधार पे इस तरीके से बनाया गया सॉफ्टवेयर। और कैपिटलिज्म इस तरीके का कोई भेदभाव नहीं करता, चाहे वो इस चारों कैटेगरी में कोई भी हो, लेकिन जैसे ही उसमें ब्राह्मणवाद का सॉफ्टवेयर डाल दिया जाए तो then the capitalism also starts discriminating against the people. It discriminate, it starts discriminating. और इन दोनों परिस्थितियों के बीच में जब हम देखते हैं, हम अंबेडकरवाद की बात करते हैं, तो कई बार हमको ऐसा दिखता है कि कुछ लोग आंबेडकरवाद को, आंबेडकरवाद की विचारधारा को, हमारे महापुरुषों की समानता मूलक समाज स्थापित करने की विचारधारा को नेस्ता नाबूद करने के लिए अलग-अलग क्लेंडस्टाइन रूप से, एक तो ब्राह्मणवाद के माध्यम से या कैपिटलिज्म के माध्यम से इसके ऊपर क्लेंडस्टाइन या छुपे रूप से वार करने की कोशिश करते हैं। चाहे आप पॉलिटिकल सिनारियो की बात करें, सोशल सिनारियो की बात करें, ब्यूरोक्रेसी में बात करें, तो आपको इस प्रकार की परिस्थितियां दिखेगी। और इसीलिए मैंने शुरू में कहा कि जब आप मीडिया की बातें सुनने की कोशिश करते हैं, क्यों, क्यों मैंने मीडिया की बात कहा, वो इसीलिए कि हर दिन आप उन सब चीजों से वाकिफ होते हो, हर दिन पढ़ते हो, उन्हीं का मीडिया आप पढ़ने लगते हो। हमारे मीडिया कम है। और यही नहीं, आज की तारीख में हमारे पूरे आंबेडकरवाद के आदर्शों को अप्रोप्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। अप्रोप्रिएट करने का मतलब आप समझ रहे हो, हिंदी में उसके लिए शब्द होता है समायोजन। समायोजन को आप कर सकते हो, उसको उसको अपने तरीके से पेश करने की कोशिश की जा रही है इस प्रकार के बृहद लेवल पे काम करने वाले मीडिया के आधार पर, अलग-अलग तरीके से। आपने देखा होगा कि बाबा साहब की एक पुस्तक है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, बराबर है, जाति भेद का उच्छेद, बराबर है। सब लोगों ने आपने देखा होगा, पढ़ा नहीं होगा तो कम से कम उसमें पूरा विश्लेषण दिया गया है कि जाति भेद आखिर होता कैसा है, वो उत्पन्न कैसे होता है, उसके पीछे की फोर्सेस कौन से कौन से काम करते हैं, उसकी जड़ कहाँ है। और यही नहीं, उसमें यह लिखा गया है कि इसका हम एनिहिलेशन कैसे करें, इसका उच्छेद कैसे करें, भारत की सरजमी से उसको उखाड़ के कैसे फेंके, इसका पूरा के पूरा विश्लेषण दिया गया है। आज आपको एक पुस्तक, नई पुस्तक दिखेगी, जब आप बाबा साहब की पुस्तक पढ़ोगे तो 10 रुपए में, 20 रुपए में इस तरीके की दिखाई देगी। अभी 526 रुपए की एक बुक निकाली गई है और उसमें इंट्रोडक्शन दिया गया है by a well known writer Arundhati Roy, बराबर है। उन्होंने उसके ऊपर कमेंट लिखा है, उसके ऊपर इंट्रोडक्शन दिया है और उसमें बाबा साहब का कास्ट एनिहिलेशन का मुद्दा छोड़कर उन्होंने मोहनदास करमचंद गांधी और डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर इनकी तुलना पेश करने की कोशिश की और उस तरीके से आंबेडकरवाद की जो जड़ है, सामाजिक सुधार की जो जड़ है, उसको दूसरे तरीके से पेश करने की कोशिश की। नंबर एक। नंबर दो, आज आपने देखा होगा कि राजनीतिक पटल पर, सामाजिक पटल पर, कल्चरल पटल पर अलग-अलग तरीके से आपको स्टेटमेंट देते हुए नजर आएंगे, अलग-अलग लोग। उसमें आपको समारोह दिखाई देगा, स्मारक दिखाई देंगे, बाबा साहब के बड़े-बड़े योजनाएं दिखाई देंगी उनके नाम से, लेकिन what about the ideas given by Doctor Baba Saheb Ambedkar? Have you even heard? Have you ever heard by somebody, you know, those who are talking about, you know, they are reciting Jai Jaikar of Baba Saheb, and we get ourselves in sort of blown out by, you know, emotions and we follow them. Have you ever heard as they have talked about the caste annihilation? Have you? Any of you? Nobody might have heard. They don't talk about the ideas, they talk about the Jai Jaikar, that's all. तो ये एक घुसपैठ करने वाला आंदोलन उनका चल रहा है, इससे भी हमें सावधान रहने की जरूरत है, जरूरत। रिजर्वेशन के बारे में आपने आप बात किया। रिजर्वेशन आप सब लोग जानते हैं कि रिजर्वेशन अगर हम बात करें तो रिजर्वेशन नाम का कोई शब्द आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में एज सच दिखाई नहीं देगा। The constitution constitution of India या भारत का संविधान प्रतिनिधित्व की बात करता है, प्रतिनिधित्व की बात। आप लोगों में से कितने लोगों ने भारत के संविधान का अध्ययन किया हुआ ऐसी कुछ कुछ articles? How many of you could you raise your hands?
उसमें अगर आप देखेंगे कोई भी article in respect of you know what we call as a reservation, you go through article 15, for that matter 14, 16, and then you go to article 340, 342 and 343 for that matter. You will find the constitution talks about the representation. प्रतिनिधित्व की बात करते हैं वो, और प्रतिनिधित्व का मतलब यह होता है कि हजारों साल से ऐसे लोग जो कि हमारे मेन स्ट्रीम से, हमारे देश की मुख्य धारा से, राजनीतिक और सामाजिक निर्णय लेने की मुख्य धारा से बाहर थे, उन लोगों को उस मुख्य धारा में लाने के लिए यह प्रोविजन किया गया जिसका नाम है representation, what they call as a reservation. So we have to be very careful about that. They want to change the very course and discourse of the discussion itself. You go through the media. And if you are talking about something, then they will say, आपको जानकारी नहीं है भारत के संस्कृति की, आप उससे अनभिज्ञ हो। इस तरीके की state. They, they won't counter your argument because they don't have the arguments, and they will, you know, attack you personally. They will, you know, go by the emotions, and they will say that you are unaware of the culture and the history of India. They will say like that. They will not have the argument. और इसीलिए इन सब बातों से हमें यह सबक लेना चाहिए कि किस तरीके से उसको अप्रोप्रिएशन करने की जरूरत पड़ती है। हमारे संविधान ने या उससे संबंधित जो कानून है उन्होंने कितने प्रकार के रिजर्वेशन की बात की है। अगर हम रिजर्वेशन शब्द की बात करें तो थोड़ी देर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में आपको रिजर्वेशन है, रिजर्वेशन है आपको, उसके बाद में इंप्लॉयमेंट में रिजर्वेशन है, और उसके बाद में पॉलिटिकल रिजर्वेशन, बराबर है। तीन प्रकार के रिजर्वेशन। और ये तीनों प्रकार के रिजर्वेशन का काम है कि इन अलग-अलग क्षेत्रों में आप अपने कम्युनिटीज को वहां पर रिप्रेजेंट करते हैं, नौकरी के लिए नहीं जाते हैं वहां पर। जब हम बात करते हैं रिप्रेजेंटेशन की, and if you are understanding in a proper appropriate manner, then we have to take into cognizance the appropriate meaning of what we call as a reservation. तो जब वहां आप जाते हैं तो आप अपनी कम्युनिटी का, अपना कौम का क्या करते हैं, प्रतिनिधित्व करते हैं। और जब प्रतिनिधित्व की बात आती है तो इसका मतलब है you do have the responsibility, and the responsibility to take along your people with you. It's not like that कि आप चले गए और उसके बाद में अपनी नौकरी शुरू कर दिया और नौकरी करते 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 आपने पूरा जीवन दे दिया और उसके बाद में रिटायर हो गए। It's not what we call as representation, and that was not meant for that.
आपको यह दिखेगा कि ये लोग, मैं बार-बार बता रहा हूं आपको सजग करने के लिए कि ये बार-बार जब डिस्कशन होता है तो उसका जो डिस्कोर्स है उसको ही चेंज करने की बात करते हैं। मेरे को चेतन दादा ने बोला था कि राष्ट्र निर्माण के ऊपर मैं दो शब्द बोली। आपको पता है राष्ट्र क्या होता है? राष्ट्र नाम का शब्द सुना है आपने? राष्ट्रवाद का नाम सुना है आपने? राष्ट्रवाद का जब नाम आता है या राष्ट्र का नाम आता है तो आपको लगता है कि आरएसएस ने ठेका ले रखा है उसका, वही बात करते हैं उसकी। सुना है ना, उनके ही मुखपत्र में, उनके संवादों में, उनके इसमें हम बोलते हैं राष्ट्र का निर्माण कर रहे हैं, राष्ट्रवाद हमारा मेन स्टे होना चाहिए, उससे बड़े कोई चीज नहीं हो सकती है। अरे राष्ट्रवाद की नींव क्या है? राष्ट्रवाद का फाउंडेशन क्या है? बताइए मुझे, राष्ट्रवाद का फाउंडेशन क्या है? Is any religion in India is a foundation for the nationhood in India और any caste for that matter is a foundation of India as a nation? Baba Saheb की अगर पुस्तकें पढ़ोगे तो आपको दिखेगा कि अगर यह पैरामीटर रखा जाए कोई जात, धर्म, इथनिसिटी, तो उसके बाद उसके बारे में अगर बात करें और बाबा साहब का संदर्भ ले तो बाबा साहब बोलेंगे कि भारत तो कोई राष्ट्र नाम की चीज नहीं है, because there are so many caste over here. Nation का मतलब होता है, नेशन की जो पहली फाउंडेशन होती है वो होती है ब्रदरहुड। क्या होती है? ब्रदरहुड, बंधुत्व। और अगर हमारे पूरे राष्ट्रवाद या राष्ट्र की चीज को बात करें तो हमें यह दिखाई देता है कि उसकी नींव जो है हमारे लिए वह है भारत का संविधान, उसके अलावा कुछ नहीं। Had it not been there, the Constitution of India, could we envisage what we call as a nation, as a India? Could you envisage? There is no, you can't withstand. और अगर आप हम और वो इस प्रकार के खाई लाने की कोशिश करते हैं तो हमारा जो नेशन है वो कोई स्थायी नेशन नहीं हो सकता। हमारा देश ने, हमारे देश के संविधान ने सभी को भाईचारा और अपने अपने तरीके से काम करने की पूरी छूट दी है, अपने अपने तरीके से विश्वास करने की पूरी छूट दी है। आपको पता होगा ढाई हजार साल पहले सम्राट अशोक ने एक भारतवर्ष की स्थापना की थी। आपने पढ़ा होगा, सभी ने पढ़ा है। उसकी नींव क्या थी? What was the foundation? Even though we have been told and we go through the history and then we come to know that Samrat Ashok has embraced Buddhism. But has, do you, you know, ever remember an example, an example where you find that Samrat Ashok has imposed something on other people? Have you ever heard of that kind of example? आपको कोई भी ऐसा उदाहरण है जिसमें कि आपको लगा होगा कि महान सम्राट अशोक ने बुद्धिज्म को इन लोगों के ऊपर थोपा होगा, इस प्रकार का कोई उदाहरण है आपके पास?
That was the foundation of the, you know, that large, you know, Bharatvarsh that time. That was the need. And now you come across, the people are saying, इसको अच्छी तरीके से समझने की कोशिश कीजिए। The people are saying who talk about the nation कि नहीं, राष्ट्र अलग संकल्पना है, उससे भारत के संविधान से कुछ लेना देना नहीं है। आपको नागपुर के ही नागपुर के ही धरती पर कई लोग ऐसे सुनते हुए नजर आएंगे। और यही नहीं, आजकल तो बात यह चल रही है कि सेकुलरिज्म का जो इंडिया की बेसिक स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, उसको बोल रहे हैं वो धर्मनिरपेक्ष, उसका भाषांतर नहीं, उसका पंथ निरपेक्ष होना चाहिए। आपने सुना होगा ये। So be aware of that kind of a terminology that being used by these people, because there is an inherent motive, there is an inherent design, inherent strategy on their part to somehow change the very discourse of the Constitution of India. And that's why as a youth, we have to be very careful about the, you know, all the news and the viewpoints given in the media that we find and we witness as of now. We prepare for various competitive examinations, my friends. We go through and we go for private jobs, not only in India but abroad also. We also go for government employment. Of course, we have to go for that. But at the same time, we have to ensure that we are reasonably sensitized toward our social cause that has been laid down by our forefathers, that we have to understand. And if we want to be that kind of a, you know, progenies from our forefathers, then we have to understand the designs of our ideological force that we have to. और इसीलिए जब आप नौकरी के लिए जाते हो किसी इसमें, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, चाहे वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट, तो साथ में आपको हमारे फोर फादर्स का इतिहास, उनके वसूल, उनके आदर्श भी ध्यान रखना उतना ही इंपॉर्टेंट है। और यही कारण है, यही वजह है कि आज इतनी बड़ी तादाद में आप यहां पर आज इकट्ठा हुए। Had it been not that case, you might not have come over here, because you do have some, you know, flame within yourself. इसीलिए जब आप गवर्नमेंट सेक्टर में भी जाते हो तो आपको यह ध्यान में रखना चाहिए। क्यों? उसका कारण यह और बताता हूं मैं आपको। यूपीएससी और सिविल सर्विसेज के एग्जाम देके हम अभी डिप्टी कमिश्नर के रूप में कार्यरत हैं। मैं यहां पे नागपुर में अगर यहां से जाए तो 40-50 किलोमीटर अंतर पर जब छिंदवाड़ा रोड पे आप जाएंगे तो आपको national academy of direct taxes की एक एकेडमी दिखाई देगी। यह एकेडमी इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज के लिए जो ट्रेनिंग या इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज में जाने वाले जो ऑफिसर्स हैं उनके ट्रेनिंग के लिए होती है। आप सब लोगों को पता है कि यूपीएससी एक एग्जाम लेती है। UPSC a central organisation, it is a constitutional body for that matter.
और वह एक एग्जाम लेती है करीबन 22 से 20 डिपार्टमेंट्स के लिए, जिसमें कि ऑल इंडिया सर्विसेज और सेंट्रल सर्विसेज इंक्लूड होती है। राज्य सरकारें या राज्य स्तर पे अलग ले जाती है। उसमें से आपने देखा होगा इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस होती है, सबने नाम सुना होगा। उसके बाद में इंडियन रेवेन्यू सर्विस होती है, इंडियन पुलिस सर्विस होती है, इंडियन फॉरेन सर्विस होती है, पोस्टल सर्विस होती है, एंड सो फोर्थ। मैंने जब आईआईटी दिल्ली से अपना पीजी किया, उस वक्त हमारे ब्रदर नागार्जुन जी, जिसको आप कहते हैं, हम उनको प्यार से संतोष दादा कहते थे, उस वक्त हम दिल्ली में एक छोटे से विहार में रहा करते थे और मैं अपने गांव खेड़े से दिल्ली तक पहुंचा और मेरे पास में कुछ नहीं था। My father was a farmer and my mother used to roll beedis only, that's all. और मेरे पास में as such except the will wishes of my friends and my parents was not anything else with me. But there was one thing with me, and that was, you know, the values given by Dr. Baba Saheb Ambedkar and our forefathers. That was the only thing I had. And it is because of that, you know, foundation that I thought that a person, a human being from such a, you know, zero background can do such a, you know, such a thing, so many things in his life without caring much about his family and all that. Can't even we, can't I do that? और इसी सोच के साथ में मैं दिल्ली गया, जहां की संतोष दादा और मंगेश दादा, इन लोगों ने मुझे वहां पर शेल्टर दिया। I could somehow, you know, cobble up my things. I used to take tuitions. And I still remember those days when Santosh Dada and Mangesh Dada used to give me 5 rupees, 10 rupees. You know, for what? <laughs> You know, for bus tickets. Because I used to go, you know, to take tuitions, home tuitions, and sometime it happened like that, I used not to have even single penny in my pockets. So they used to give me, you know, <laughs> sometime I, you know, I used to be very much hesitant to, you know, ask for some 5 rupees or 10 rupees even for the tickets. But that was the environment. That was the cultivation. Those were the formative years when you used to, you know, strive. And not only that, my friend, when you face the difficulties, when you face the questions, then you get yourself strengthened. आप सब लोगों को मैं ये कहना चाहूंगा कि आप चाहे जीवन में जिस कैरियर में जाने की कोशिश कीजिए, लेकिन उसके लिए आपको आत्मविश्वास की बहुत जरूरी होती है, ताकत की जरूरत बहुत होती है, आंतरिक ताकत की जरूरत होती है, जिसको हम आत्मविश्वास कहते हैं। और आत्मविश्वास जो चीज है वो एक दिन या दो दिन या कोई ट्रेनिंग करने की कोई चीज नहीं है, अगर यह दिल्ली में या नागपुर में ट्रेनिंग करने की। आपका आत्मविश्वास डिफिकल्टीज फेस करने के बाद में आपको आता है, वो कल्टीवेट होता है। अगर आपको मैं कहूं कि ये पुस्तक पढ़ लो, और क्रिकेट कैसे खेला जाए ये हर दिन पढ़ते जाओ, और मैच के दिन आपका क्या हाल हो सकता है, you better understand that. But you are practicing, then you will realise that you are gaining the strength, you know, bit by bit every day. मैं पढ़ाई के बारे में आगे बढ़ने के पहले, क्योंकि मुझे बोला गया है कि आप, आपका समय निर्धारित है, इसलिए मैं आज की तारीख में ज़्यादा आपका समय नहीं लूंगा, लेकिन पढ़ाई के बारे में दो तीन चीजें मैं आपको बताना चाहूंगा, because all of you are undergoing a phase where higher education is the most important thing for all of you, is the backbone, is the foundation for all of us. और जो परिस्थितियां मैंने आपको बताई, उन परिस्थितियों के मद्देनजर वो और भी डिफिकल्ट होते जा रहा है। इसीलिए मेरा यह कहना है कि जो आप कोई भी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो सिर्फ पढ़ने मत कीजिए, आप सिर्फ पढ़ते मत जाइए। कई बार क्या होता है, हम सिर्फ पढ़ने लगते हैं, मुझे थोड़ा पानी मिले, हम सिर्फ पढ़ने लगते हैं, सिर्फ पढ़ने लगते हैं, और उसके।